तो Lok Sabha Election की डेट अनाउंस हो चुकी है और जो पोलिंग होगी वो 19 अप्रैल से लेके 1 जून के बीच में होगी अलग अलग फेजेस में, और इसी बीच IPL भी होगा। तो अब सवाल सबके मन में ये था और काफ़ी सारे र्यूमर्स भी आ रहे थे कि शायद से जो सेकंड एडिशन है IPL का, सेकंड जो फेज़ है वो बाहर हो सकता है, यूएई में हो सकता है। लेकिन जय शाह ने यहाँ पे कंफर्मेशन दे दी है कि IPL कहीं बाहर नहीं जाएगा, वो इंडियन सरजमी पर ही होगा, भारतीय सरजमी पर ही होगा, कहीं और नहीं जाएगा। और इंडियन जो आई Indian premier league है जो बेसिकली वो पूरा का पूरा India में ही होगा, वो कहीं बाहर नहीं होने वाला जो सेकंड पार्ट है। तो अब डेट्स जो अनाउंस होंगी वो डिपेंड करेगा कब होंगी कब नहीं होंगी, उसके अकॉर्डिंगली सब चीज़ें मैनेज होंगी। क्योंकि पहले भी ऐसा हुआ है, 2019 में भी ऐसा हुआ था और 2019 के टाइम भी जो ऑल्टरनेटिव थे वो शायद से यूएई और साउथ अफ्रीका देखे जा रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और पूरा जो IPL था वो मैनेज हो गया था India के अंदर ही। तो अब देखना होगा कि इस बार जय शाह और उनकी टीम किस तरह से इस चीज़ को मैनेज करती है कि लोकसभा के जो इलेक्शंस हैं उस वक्त के टाइम पर, क्योंकि एक जून तक वो चलने वाले हैं इलेक्शंस और एक जून तक तो भाई साहब बहुत लेट हो जाएगा अगर आप उसके बाद फाइनल कराते हो तो। फाइनल छब्बीस मई के आसपास का रखा हुआ है, तो कहीं ना कहीं बहुत लेट हो जाएगा, बिकॉज उसके डायरेक्ट बाद ही एक हफ्ते के अंदर अंदर ही जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है वो भी शुरू हो जाएगा। काफ़ी सारा जद्दोजहद है, तो सिक्योरिटी रीजंस की वजह से अब देखना होगा किस तरह से वो मैनेज होगा और क्या गवर्नमेंट के साथ किस तरह की पॉलिसीज या किस तरह का प्लान और स्ट्रैटेजी लेकर आएगी BCCI इस चीज़ को एग्जीक्यूट करने के लिए। बट जय शाह ने ये कंफर्मेशन दे दी है कि Lok Sabha Election के बावजूद बाहर शिफ्ट नहीं होगा, सेकंड जो फेज़ है IPL का वो वो India में ही होने वाला है। तो फैंस के लिए अच्छी खुशखबरी है कि भाई आपको बाकी मैचेस भी India में ही देखने को मिलेंगे, आप जा सकते हैं, मैचेस देख पाएंगे, जा जाके अपने फैंस जो, जो भी फैंस हैं अपनी फेवरेट टीम को वहाँ पे सपोर्ट कर पाएंगे। तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन किस तरह से मैनेज होगा एक हेडेक जय शाह और उनकी टीम के लिए ज़रूर होगा और गवर्नमेंट के साथ बैठ के ऑफकोर्स स्ट्रैटेजी बनेगी, किस तरह से होगा वो देखने वाली बात है। आपको क्या लगता है किस तरह से आगे का second phase आएगा और कब से शुरू होगा और कैसे कैसे होगा, कुछ अगर आपको आइडिया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और ऐसी वीडियोस देखने के लिए CG NEWS को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much.